वास्तुशास्त्र में घर की छत का भी महत्व होता है और इसे वास्तुशास्त्र में ध्यान में रखा जाता है। छत को घर की सुरक्षा और स्थायित्व का प्रतीक माना जाता है और इसकी समृद्धि और शुभता में भूमिका होती है। ऐसे में घर के वास्तु दोषों के कारण कई बार मेहनत का फल नहीं मिल पाता है। छत को सुंदर, साफ स्थिर रखने से आपके घर में समृद्धि और सफलता की ऊर्जा बनी रहती है। यदि आप घर की छत के वास्तु दोषों को दूर करने के लिए इसे सुधारना चाहते हैं तो उपायों को अपना सकते हैं। बेकार चीजें छत पर न रखें। बेकार पड़ी चीजें घर में न केवल अव्यवस्थितता पैदा करती हैं, बल्कि वास्तुदोष भी लाती हैं। इसलिए इन चीजों को छत पर रखने से बेहतर होगा कि आप उन्हें हटा दें और घर को साफ और व्यवस्थित रखें। इससे आपके घर की समृद्धि बनी रहेगी। यही नहीं, इन चीजों को छत पर न रखें, इससे घर में झगड़े होते हैं और आए दिन क्लेश होते रहते हैं। छत पर पेड़ पौधों को लगाएं। ये घर की छत को सुंदर और प्राकृतिक बनाए रखने में मदद करता है। हालांकि आपको ये ध्यान देना चाहिए कि सूखे पत्ते, डाली या अन्य बाहर निकलने वाले पार्ट्स को छत पर नहीं बिखरने देना चाहिए। इससे छत पर कूड़ा जमा हो सकता है और वास्तुदोष उत्पन्न हो सकता है। इसलिए समय समय पर सूखे पत्तों को साफ कर दें या छत से हटा दें ताकि आपके घर की शुभता बनी रहे। छत पर रस्सी का बंडल रखने से वास्तुदोष पैदा हो सकता है। रस्सी के बंडल के द्वारा ऊर्जा बंधी जाती है और यह वास्तुदोष के कारकों को बढ़ा सकता है। इसलिए छत पर कपड़े सुखाने के लिए रस्सी ना बांधें। टूटे गमलों और मटकों को छत पर रखने से वास्तुदोष पैदा हो सकता है और नकारात्मक ऊर्जा को आमंत्रित कर सकता है। इसलिए ऐसे कूड़े को तत्काल हटा दें और उन्हें साफ और व्यवस्थित रखने का प्रयास करें।